चोरी हर जगा पे मनाएं आप चाहे कॉंटेंट की करें या किसी भी किसब की करें तो गूगल भी आपको पाइरेसी नहीं करने देता पाइरेसी बेसीकली कॉंटेंट की चोरी है अगर आपका कॉंटेंट किसी और की कॉंटेंट वेबसाइट से उठाया हुआ है तो गूगल आपको पेनलाइस करेगा और पेनलाइस का मतलब यह है कि वो आपको सिसा देने के लिए आपकी रैंकिंस खत्म कर देगा तो अगर आपके website में content ऐसा है जो किसी और की website में है, पहले से पढ़ा हुआ था तो आपको उस पे नहीं डाल सकते हैं अगर आप वो monitoring अपनी website पे डालेंगे तो मसला यह होगा कि Google आपको उससे पारेसी के लजाम में वो कहेगा कि आपने content copy किया है आपने अपना content नहीं लिखा तो वो आपकी rankings डाउन करेगा और आपकी website कैसी होगी वो rankings खतम हो जाएंगी Google में अच्छा अब ये तो होगी वो content की piracy जो दूसरी website से लोग उठाते हैं वो तो बिलकुल मना है लेकिन अक्सर लोगों को ये नहीं पता कि वो अपने ही website की duplication कर लेते हैं इसको content duplication बोलते हैं और इसमें होता ये है कि आप अक्सर अपने ही website के pages multiply कर रहे होते हैं Google आपको उनके लिए भी penalize करता है हलाकि आपको पता भी नहीं होता है इन चीज़ों का तो content duplication क्या है इसमें हम ये बात करेंगे होता किया है अक्सर आप किसी website पर जाते हैं और website पर आप देखते हैं कि मुक्सी तरह के URLs आपको नजर आते हैं कभी आपने गोर नहीं किया होगा क्यों कि आपको शहीद पता नहीं है कि उनका मतलब क्या होता है लेकिन आज मैं आपको दिखाऊंगा कि किस तरह से मुक्सी URL जो URLs हैं वो basically आपकी duplication में help करते हैं यह आपने सबसे पहले जो fundamental concept समझना है कि Google के लिए हर URL different है वो उसको unique URL लेता है तो अगर आपने एक alphabet की भी change आगी है आपके URL में तो Google उसको एक नया URL consider करेगा वो URL पराना और नया जो दो URL different होंगे उनको दो URL count करेगा हाला कि हो सकता है कि वो एक ही URL की दो शकले हो तो for example अगर आप यह देखें तो यह basically तीन URL है यह एक mobile store के ओपर एक smartphone smartphone के निचे अगर आप score rating से select कर लें तो आपके वो question mark लगके rating is equal to 4 तो four star rating मैंने mobile shortlist किये तो आगे four star rating के mobile नजर आएंगे तकि URL चेंज हो गया उसके निचे अगर आप जाएंगे तो वो COD cash on delivery और basically उसको select करने से वो भी URL चेंज हो गया अब यह हैं तीनों different URLs तो Google इनको तीन different URLs count करेगा problem यह है कि यह basically एक ही page की तीन छकले है और इसमें सिर्फ यह हो रहा है कि आपने जो filter लगाया है जैसे आप filter on करते हैं वो mobile जो है वो sort हो जाते हैं कभी आप popularity से filter करते हैं कभी आप brand wise filter करते हैं तो कभी आप price wise filter करते हैं यह होता किस तरह से यह तो for example यह एक mobile store की example है कि आप इसी mobile store पर जाएंगे और आपको इस तरह से कभी mobile का page आपने देखा लेकिन आप देखेंगे left side पर आपको filter नजर आ रहे है तो पहला filter में apply करता हूँ जैसे ही मैंने इसको rating four star and above मैंने select किया आप देखेंगे कि उपर filter की एक option मुझे बता दिया कि यह result filtered है और filter में criteria का set हुआ है कि four star and up की ratings है और नीचे उसका URL देखेंगे आप तो URL उसका change हो गया अब यह URL basically क्या बता रहे है यह user को असल में question mark लगाने के बाद rating four का मतलब यह है कि इसी page के उपर वो सारे mobile जो four star यह four star से उपर की rating के हैं सिर्फ वो जी दिखाने बाकी hide हो गया है अब hide होने का मतलब यह नहीं है कि वो इस पर exist नहीं करते हैं वो सिर्फ आप से hide हुएं लेकिन वो page के उपर exist करते हैं और वो Google को accessible भी है तो problem यहां पर यह आती है कि Google को यह लगता है कि यह different page है क्योंकि इसका URL different हो गया अब यह आम लोगों को नहीं पता और यह एकसा developers को भी नहीं पता होता कि यह content duplication में count होता है तो आप अपने ही page के दो version बना चुके है जैसे ही आपने एक और filter लगाया for example मैं cash on delivery का filter लगाता हूँ तो हम लिचे देखेंगे के उसमें question mark service is equal to COD एक और query add होगी है तो यह जो end पे यह URL के बाद यह जो query चल रही है question mark के बाद इसको हम queries बोलते है इस query से क्या होता है कि आपका website जो आप behave करती है आपके system आपको content दिखाने के लिए तो अब जैसे मैंने COD select किया तो मैं असल में चाह किया रहा हूँ मैं सिरफ वो mobile चाह रहा हूँ जो मुझे घर में cash on delivery पे मिल सकते हैं मुझे बाकी mobile नहीं चाहिए जिसके लिए मुझे पहले payment देनी पड़े या मुझे credit card पर देनी पड़े तो ये वो चीजे हैं जो आपको हर e-commerce store पे दज़र आती है तो इन तीनों में मसला ये है कि Google के लिए तीन different pages हैं तो ये content duplication की एक शकल है इसके बाद एक और आपने problem देखी होगी कि content जो है उसमें अक्सर website में www लिखा होता और अक्सर में नहीं लिखा होता so for example abcmobiles.pk simple URL अगर आप open करें तो भी website खुल जे और अगर आप www.abcmobiles.pk खुलें तो भी खुल जे तो असल में ये एक ही website के दो नाम है problem ये है कि ये भी दो different URLs हैं और Google इन को भी duplicate count करेगा so ये बड़ी common mistake है जो अक्सर websites में देखने में आती है होता क्या है कि वे website www से भी open होती है और www के बगार भी open होती है so अगर आप देखेंगे कि आपके browser में कुछ जब आप URL लेखेंगे उनमें www लिखावा होगा और अक्सर डवी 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 नहीं लिखावा होगा इसमें understand करने वली बात यह है कि अगर ये दोनों version से website open हो रही है तो ये duplicate है Google के लिए आपको वही page नजर आएगा जो www के साथ और उसके बगए नजर आ रहा था Google को ये दो pages उसको ये दो pages count करेगा चुकि ये हर URL से पहले आप www लगाएंगे तो वह खुल जाएगा तो इसका मतलब ये हुआ कि आपके पूरी की पूरी website जो है ना उसमें जितने भी pages हैं वो असल में double pages हैं क्योंकि Google उनको दो जगा से access कर सकता है और इस बात पर आपको penalty पढ़ेगी Google से ये duplicate content है और आप अपने page ही copy कर रहे हैं हलागे वो एक ही page के दो URL हैं आपने copy नहीं की लेकिन Google इसको count करेगा तीसरी option एक और भी असल में जो है ना duplication होती है वो इस तरह से कि अगर आप में देखा हो तो URL में कभी HTTP लिखा होता है और कभी HTTP के बाद S भी लिखा होता है S का मतलब यह है कि इस पे SSL certificate installed है यह SSL certificate क्या करता है यह basically security enhance करता है website के ओपर जिस पे हम मजीद बात करेंगे लेकिन HTTPS का मतलब यह है कि यह secure hypertext transport protocol है और यह इस protocol पे पूरा internet चलता है इस पे हम बात कर चुके हैं जब आप SSL install करते हैं तो वो HTTPS URL वो भी open होता है और बगार SSL के भी URL वो तो public URL होता है वो तो open होता ही है problem यह है इसमें भी कि अगर यह donor URL एड़ टाइम एक ही website की open हो रहे हैं तो यह भी duplicate URL count होगा हलाके सिर्फ इसमें एक letter का फरक है लेकिन Google यह कहेगा कि यह दो different pages हैं जो कि आप ही की website हैं लेकिन आप अपनी ही website में content duplicate कर रहे हैं जिसकी reason यह हो सकता हूँ कि आप ranking लेना चाहरे हैं तो Google ने एक असूल बना दिया है कि आप नहीं कर सकते तो उसका मतलब यह है कि आपने नहीं करनी क्योंकि अगर आपके यह donor URL open हो रहे हैं तो अगर ऐसे ही open होंगे तो यह आपको content application में penalty देंगे